प्यारे बच्चों, NCRT का फिप्ट क्वेशन है, इंपोर्टेंट है, Why do we need to expand the formal sources of credit in India? हमें भारत में रिन के उप्चारिक स्रोतों के बढ़ाने की क्यों जरूवत है? और अथ्वा, There is an urgent need to expand formal sources of credit, analysis, the statement, रिन के उप्चारिक स्रोतों के विस्तार की अच्याधिक जरूवत है, कथन का विस्लेशन करें, फर्स्ट पॉइंट है, किस चाइप से करना हमें, supervision, निरिक्षन करना चाहिए, The formal resources work under the supervision of the Reserve Bank of India for the RBI. For instance, we have seen that the banks maintain a minimum cash balance out of the deposits they receive. The RBI motions that the banks actually maintain the cash balance, similarly the RBI motions, monitors that the banks give loans not just to profit, making business and traders, but also to small cultivators, small scale industries, to small borrowers, etc. Periodically, banks have to submit information to the RBI on low much, they have lending to whom, at what interest rate, etc. इसका आर्थ ये हुआ बच्चों, ओप्चारिक स्रोत भारते रिजर्व बैंक की देख रेक में काम करते हैं. हमने देखा है कि बैंक पुल जमारासी का न्यूनतम नगद हिस्सा अपने पास रखते हैं. RBI इस पर भी नज़ा रखता है कि बैंक वास्तों में नगद रासी रखे हैं या नहीं. इसी प्रकार RBI इस बात पर भी नज़ा रखती है कि बैंक के वर लावर्जित करने वाले व्यवसाईयों और व्यापारियों को ही रिण मोहिया नहीं कराता बलकि छोटे किसानों, उद्जोगों, छोटे कर्जदारों, आदी को भी रिण दे रहे हैं. समय समय पर बैंक को द्वारा RBI को यह जानकारी देनी पड़ती है कि वे कितना और किनको रिण दे रहे हैं, उनकी ब्याज की दर क्या है?